आपको पता है कि जब भी दरवाजे की घंटी बजती है तो इसका मतलब कि दरवाजे के बाहर कोई खड़ा है। घंटी की आवाज आप तक ट्रैवल करके पहुंचती है। क्या आप गेस कर सकते हैं कि Sound ने कैसे ट्रैवल किया? इसने एयर के माध्यम से ट्रैवल किया। जी हाँ, यहाँ प्रसार का माध्यम एयर है। Sound को प्रसार के लिए एक माध्यम की जरूरत होती है। क्या यह मीडियम हमेशा एयर ही होता है? नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। Sound का प्रसार सॉलिड्स, लिक्विड्स या गैसेस के माध्यम से भी हो सकता है। जी हाँ, साउंड्स सॉलिड्स और लिक्विड्स के माध्यम से ट्रैवल कर सकती है। इससे पहले कि हम इस पर आएं, चलिए एयर के माध्यम से Sound के प्रसार के कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। याद रखिए कि एयर और कुछ नहीं लेकिन गैसेस का मिक्सचर है। सायरन की आवाज, जब ट्रेन आपके पास आ रही है, कांच टूटने की आवाज, पटाखे की आवाज, ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जहां प्रसार का माध्यम एयर है। Sound लिक्विड्स के माध्यम से भी ट्रैवल कर सकती है। चलिए इसे देखने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। हम घंटी को पानी में इस तरह से रखते हैं ताकि वो कंटेनर के बेस को ना छुए। अब आप अपना एक कान पानी के सरफेस के नजदीक रखें और घंटी को अंदर हिलाएं। क्या आपको Sound सुनाई देती है? जी हाँ, सुनाई देती है। यहाँ प्रसार का माध्यम पानी है। आपके दिल की धड़कन सुनने के लिए डॉक्टर कौन सा यंत्र यूज करता है? जी हाँ, उसे स्टेथोस्कोप कहते हैं। डॉक्टर एक डिस्क की शेप का एक छोटा सा ऑब्जेक्ट जिसे ट्यूनेबल डायफ्राम कहते हैं, आपके चेस्ट पर रखता है। आपके धड़कन की Sound ट्यूब के माध्यम से ट्रैवल करती है और दोनों ईयर पीसेस में सुनाई देती है। क्या आप यहाँ Sound के प्रसार के माध्यम को गेस कर सकते हैं? जी हाँ, यहाँ Sound के प्रसार का माध्यम सॉलिड है। जिस ट्यूब के माध्यम से Sound ट्रैवल करती है वो सॉलिड है। मान लीजिए कि आप दीवार के एक तरफ खड़े हैं और आपका दोस्त उसके एक कान को दीवार की सरफेस के नजदीक रखकर दीवार की दूसरी तरफ खड़ा है। दीवार को किसी लकड़ी के ऑब्जेक्ट से मारें। अपने दोस्त को पूछे कि क्या उसे दूसरी तरफ कोई Sound सुनाई दी? हमें यकीन है कि वो हाँ कहेगा। यहाँ फिर से प्रसार का माध्यम सॉलिड है। तो कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से हमने देखा कि Sound सॉलिड्स, लिक्विड्स और गैसेस के माध्यम से ट्रैवल कर सकती है। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि Sound किसी भी माध्यम से ट्रैवल कर सकती है? इसका जवाब ना है। Sound Vacuum के माध्यम से ट्रैवल नहीं कर सकती है। Vacuum क्या है? ये एक ऐसी जगह है जहां से सभी या ज्यादातर मैटर को निकाल दिया जाता है। आउटर स्पेस इसका एक एग्जाम्पल है। जी हाँ, हम आउटर स्पेस में Sound नहीं सुन सकते हैं, इसलिए कहते हैं कि स्पेस में कोई भी आपकी चीख नहीं सुन सकता है। हमारे अगले वीडियो में हम Sound की कुछ जरूरी प्रॉपर्टीज जैसे कि Amplitude और Frequency के बारे में बात करेंगे। आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं।